आपड़ा आ वीडियो नो टोपिक चे थिर्योक मशिन्स युनिट 7 बैलेंसिंग और वाइब्रेशन अन्न आपड़ा आठमो लेक्चर चे आ लेक्चर नी अंदर आपड़े क्लासिफिकेशन ओफ वाइब्रेशन छे तिया आपने जोसु आगणना अपना लेक्चर मी अंदर आपने वाइब्रेशन तेनू इंट्रोडक्षन कई रितना ते उधभवे चे तेना पोजीज अने ते कई रितना दूर करी शकाएचे तेनी दिमीडीज आपने जोई तो आपने लेक्चर मी अंदर आपने तेनू क्लासिफिकेशन छे आपने जोवानू छे तो वाइब्रेशन ने मूखिय ब्ये प्रकारे आपने तेनने डीवाइड करी शकिये एकतो अकोडिंग्टु ताइप ओफ ट्रेस रिकलत लागेंक्षे आणे तेनों प्रकार के वह चे तेना लिदे जे वाइब्रेशन अने विजो प्रकार चे according to the type of stress in supporting medium एटले के जे body उपर force लागया चे तेनी supporting system मा जे stress जन्रेट थाई चे तेना आधार उपर आपड़े बिजो विभाग आपड़े पारी शक्या तो आप बे प्रकार आपड़े vibration ने आपड़े classify करी शक्या चे पचे तेने वदार आपड़े deeply आपड़े classify करी तो जे body उपर force लागया चे ते force ने लिजे बे प्रकार पड़े free vibration अने forced vibration तेना बे प्रकार चे damped vibration अने undamped vibration अब फ्री vibration पेला आपड़े चोई तो free vibration एटले सुँझा थाई के जियारे कोई पड़े उपर force लागया चे अने ते force ने आपड़े दूर करिये चीए तेयार बाद vibration जे जनरेट थाई चे तो आवा vibration ने आपड़े free vibration के सुण force चे दूर थाई चे अने पछी जे vibration जनरेट थाई चे तेने आपड़े free vibration अहिया जे vibration जनरेट थियू चे ते force नी असर नीचे नथी अवे free vibration नियं अंदर force चे ए continuous apply था तो नथी forced vibration सुँझे तो तेना थी विरुथ कि कोईपन बोडी उपर जिहार रहे continuous force चे apply थाए छे अनने ते force नी असर नीचे body चे ए vibrate थाई छे असवा दो body माँ vibration create थाई छे तो तेने आपड़े forced vibration चे आपने लास्ट लेक्ट्चर नियंदर पुन आपने जे वैबरेटिंग सिस्टम चे तेना एलिमेंट्स आपने जोया आता ते आपने यहां फरीथी आपने रिपीट करिया जिये जोओ जे वैबरेटिंग सिस्टम नी अंदर डेमपर नी जोगवाई करवा मावे लिवए याटला के डेमपर तेनी अंदर फिक्स करे लुए तो सुन थाए के मास से एनिव पर जे फोर्स अपलाई करवा मावे तो फोर तो त्ये वैबरेशन चे एए जल्दी थी वैबरेटिंग फोर्स जे चे अथवा-थो अंदलेंस्ट चे अथो डिस्टरब्ड फोर्स चे ते डेमपर चे डिसिपेट करचे एटले के डेमपर तेनी शोसी लेशे आने वधारे वाइबरेशन थवा देशे नाई एटले जहा बंदेंपर नि जोगवाई नव होई एवी सिस्टम मा वैब्रेशन नी मातरा ''वधारेओ Marines समयज़क़ वधारेओ और जैसे निजोगवाई थेली होई त्याँ unmoodन वाइब्रेशन जीनि मातरा lenght इटलए CR dust accidentally NUT जे सिस्टम मा, डेमपर होई, तो तेने आपड़ें Moano Damned vibration के शुँचूं, अन्ने, जे सिस्टम मा damper होई सो तेने के वहई, un damped vibration, ऐ बनने, केसी इस नियंदर, free vibration और forced vibration नियंदर आप बनने लागू पड़से create free damped vibration force damaged असवा थो forced undempt vibration एटला के सिस्ठम नी अंदर ज़्यारे force अपलाई करवा महावे चे अने force continuous होई आने तेनी अंदर damper नी जोगवय करेली होई तो तेने forced damped vibration केशु अने जो damper नी जोगवय नगरेली होई तो तेने आपणे forced undempt vibration चे तेम केशु एटला मित्रो अप्रे चार डेफिनेशन चे अप्रे जोई और चार केसी अलग अलगे अप्रे क्लासिफिकेशन ना जोई हवे सिस्टम नी अंदर बोडी मा फोर्स लागवा थी नहीं पान बोडी ना सपपोटिंग मीडियम छें वhmmयोगे तेना फ्रेम छें तेना सपोर्स छें हाने अंदर जे स्ट्रेस कृर क्रियेट थायी छें अन्र देना लिदे जे वाइब्रेसन ynam थाये तेनोप्रकार आपड़े हिंय आपड़े जी उस्टो तो तेवा आपणे तोण प्रकार छे यह पडहे चे पेलू छे, लोंजिक्वूडनल , बीजुचे ट्रांसवर्स , अन्य त्रीजुचे टोर्ष्णाल लोंजिक्वूडनल वाइब्रेशन है लेट लेके लोलन वाइब्रेशन, के ते एकसिस उपर छे ए थाई चे यह अपने जो यह एक्जम्पल आपिल होँचे वर्टीकल एक्सिस ज्य है ज्य उपर तो आर इतना स्प्रिंग ना लिधे मास से ऊपर नीचे था तो इte जे आ एक्सिस वर्टिकल एक्सिस उपर जे ट्रांस जे मोशन थ्यू जे तो अहिए आपड़े तेने के सुं लोंग जी ट्यूडिनल वाइब्रेशन बिजू वाइब्रेशन जे एचे ट्रांसवर्स वाइब्रेशन चुँओ आज सिस्टम जे आहिए साफ्ट साथे मास जो आ ओक्सिलेशन ने लिए जे वाइब्रेशन क्रियेट्टीव तेने के वैए ट्रांस वर्स वाइब्रेशन आए इन इक्मिलिब्रियम पोजिशन यही ते बन्यवाजी बेक और फोर्थ आर इतना वाइब्रेट थासे अहिए लोंजिक्यूडिनल जे अहिए आ आजे ये आणे अठो वाइबरेशन थाई तो तो तेने आपने केशुक्त तोर्सनल वाइबरेशन तो सपोर्टिंग सिस्टम मा आज शपोर्ट छे ए सिस्टम नी अंदर जे स्ट्रेस क्रियेट थियो ए कई प्रकार नोँचे एना आधारू पर आपड़े वाइबरेशन नुँ अहिआ क्लासिफिकेशन छे ते कई रू तो classification of vibration नी अंदर अटली वा तो अपड़े लिदी अहीं चाहा definition ज़े अहीं त्राँ definition ज़े तो आँ साथ टोपिक छे classification of vibration नी अंदर आपड़े जोया हवे आपड़े classification of vibrating systems छे ते आपड़े जोये vibrating systems नी अंदर मुख्या ते कई axis उपर vibrate थाई शके छे तेना अधाग उपर अपड़े तेना प्रकार छे पाड़ी शक्ये अपड़े खबर छे कोई पान वस्तू छे ते आर इतना अत्वातो आर इतना x, y अने z axis अत्राण axis से ए धरावती वोई हवे समझो कोई एक system छे ते horizontal reciprocate थाई छे तो आएक 1 degree of freedom थाई ते vertical axis super reciprocate थाई छे अने बनने axis super साथे जो reciprocate थाई शकती होई तो तेने 2 degree of freedom की दू अने यहां z axis super ते reciprocate थाई तो यह पन 1 degree of freedom थाई x axis super ते rotate थाई शके, z axis super rotate थाई शके अने y axis super ते rotate clockwise अत्वा तो anti clockwise तो आर इतना कोई पन बोडी ए केटली axis उपर अत्वा तो केटला coordinate उपर ते free जै, vibrate थवा माटे, तेना अधारे आपड़े vibrating system नू आपड़े classification करी शकी है तो त्रोन प्रकार ना इना classification जै, single degree of freedom, two degree of freedom and several degree of freedom single degree of freedom जैसु किये जै, कि जहारे कोई पन बोडी ते एक axis उपर अथवा तो एक coordinate उपर ते reciprocate थे शकती होई, अथवा तो rotate थे शकती होई, तो तेने केवाई single degree of freedom ते x उपर वही शके, y उपर वही शके, अथवा तो z उपर वही शके पन एक ज़ कोडी नेट उपर, अथवा तो एक ज़ एकसी सुपर, ते reciprocate थे शके, अथवा तो ते rotate थे शके तो तेना आप्रे सुं केसुं single degree of freedom जुँ आपने example लिदू जे तो आपने वाइब्रैटध तो एकज एकसी सूपर आजे case बने जे, एकऴरे то 성 Wales બરે 2 ડિગ્રે 2 જેડે 2 હ્રૂ એપં.. થ્ય મ્રે 2 દેડે 4 જેડે.. આપને આરે બદે 4 આપી.. યો 2 ofere firsts तू डिग्री ओफ फ्रिडम छे तेनो केस जनरेट थाई छे अन्य जहारे बिये करता वधारे एटले के X, Y, Z आ त्राणे त्राण एकसीज उपर कोई पन मास से ए वाइबरेट थाई शकतो होई तो तेने आपड़े several degree of freedom system ने अन्दर आपड़े classified करी शकिये तो आपड़े classification of vibrating system पन जो यू, डिग्री ओफ फ्रिडम ने आधारे तेने आपड़े classify करी शकिये classification of vibration पुन जोईू तेने body उपर लागता force और supporting system मा उत्पन थता stress ने अधार आपड़ा classify करी शक्ये आ lecture मा तमे classification of vibration और classification of vibrating system योगे यतना समझी चुकिया आजो आपड़ा next video नी अंदर आपड़ा vibration नी अंदर अमुक यूज़ थाज़े terms से तनी साथे आपड़ा आपड़ा आपशों तेन सुझी है कर था थैंक्यू